नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का रोई ट्रेजर यूट्यूब चालम है आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों बताऊंगा कि PUBG Lite Mobile में जो server issue है उसको कैसे fix कर सकते हैं So for an example मैं अपना game अभी open कर रखा है और आप देख सकते हो कि इसमें अभी server issue है और इसको मैं fix करता हूँ तो चलिए इस वीडियो को start कर दें without wasting any time सबसे पहला जो आपको काम करना है वो है play store में जाना है और search bar में आपको type करना है DNS changer और फिर search कर देना है और इस app को आपको download करना है यह कुल विलाके 2 MB का भी नहीं है 1.4 MB का है तो easily तुरंट download हो जाएगा download कीजे ओके फिर आपको home screen में जाना है फिर phone के settings में जाएगे यह step ज़रूर ध्यान रखिएगा दोस्तों के फिर applications में जाएगा फिर आप pubg light को ढूणिए applications में याद रखे pubg light कहां गया याद रखे pubg light ही हो कहीं आपने बढ़ावला का clear data कर दो यहाँ पर pubg light आ गया अब यहाँ पर हमें clear data और share करना पड़ेगा इसको जो के clear data and share करना पड़ेगा ओके यह कर दिया यह step बहुत ही महत्तपून है तो यह कर दिया है अब हम वह app खोलेंगे जो हमने अभी अभी डाउनलोड किया है dns ओके changer चूसर dns provider में हम click करेंगे तो यहाँ पर custom dns हम enter manually में click करेंगे ओके याद रखेगा सबसे पहला व पेस्ट करने वाला हूँ एक सेकंड होल कीजेगा अब यहाँ पर screen recorder है इसलिए paste नहीं हो रहा हूँ का साइज जैसे wait कीजे escape करता हूँ ओके फिर dns 1 & 2 में आपको यह type करना है 124.6.169.181 ओके फिर यह दोनों में आपको यह type करना है dns 1 & 2 में फिर start में click कर देना ओके जैसे start में click करोगे तो इस तरह का एक आएगा ओके में आपको click कर देना ओके यह connect होना start कर जाएगा तो connect हो गया है अब हमें क्या करना है अब आपको game खोलना है आप notice करेंगे कि server issue जो है fix हो गया है ok pubg में खोल रहा हूँ ok pubg light ही में खोल रहा हूँ na so थोड़ा सा time लेगा loading करने में आपको wait करना पड़ेगा अगर देखना है तो fix हुआ है कि नहीं हुआ so okay pubg light ही है ok so let's see क्या आपको ध्यान देना है कि दोस्तों वो clear data and share जरूर आपको उसमें click करना है so I hope यह सारा यह idea आपके लिए भी work कर जाए so let's see it will take a time मैं escape नहीं करूँगा इस वीडियो को ताकि आप लोगों को ना लगेगी मैं edit कर रहा हूँ कि इसलिए मैं इसको पूरा लंबा ही होने देता हूँ so pubg game खुल गया है अब कुछ इस तरह से आएगा checking updates okay okay यह अब home screen इस तरह से आएगा तो आपको अब gas mood में login करना है यहां पर यह escape कर देना है और previous progress में भी इसमें भी okay कर देना okay कि वो पहला वोला data जोए clear हो जाएगा okay अब देखते हैं क्या होता है आगे final step just still wait come on four time ले रहा है यार so pubg game है obviously okay तो इसमें server server जो problem था दोस्तों वो fix हो गया है आप आप जो कुछ नया लिखा वा रहा है दोस्तों वो लिखा वा रहा है कि जो maximum जो आज इतका जो maximum account बनने वाला है वो उन्हें उन्हें उन्रेडी बना दिया है आपको पढ़के सुना देता हूँ the maximum number of registration today has been reached आज का जो maximum registered है वो reached हो गया है तो आपको कहूंगा दोस्तों कि आपको क्या करना है दोस्तों या फिर रात को 12 बजे बात या सुबह 10 या 11 बजे से पहले आप गेम को खोले जरूर आप 11 बजे से या सुबह ही खोल लेंगे तो आपका गेम जरूर ओपेन हो जाए आपको अब यह बता रहा था कि जो maximum जितना मतलब maximum बीटा वाला जो अकाउंट था वो आज के लिए पुरा हो गया कल वापस से स्टार्ट होगा तो कल आप सुबह यानि आज साम को याई कि घंटे बाद आप ट्राइ करते रहे लेकिन जो server problem था वो तो मैंने fix कर दिया ओके so that's it guys thanks for watching this video have a great day bye